नमस्कार आप देख रहे हैं हरियाना न्यूज एक्सप्रेस और मैं हूँ आपके साथ दीशा आये रूप करते हैं इस वक्त पीबड़ी कबर कियो भाजपा की सोनिपत में महारा हरियाना नोन्स्टोप हरियाना जन आशिरवाद रैली में भाजपा से हिसाब मांगने वालों पर गरजते हुए मुख्यमंत्री नायव सिंगसानी ने कहा की अभी तो कॉंगरेस वेंटिलेटर पर है अगर मैंने दस वर्षो का पूरा हिसाब दे दिया तो कॉंगरेस आईसीव में चलिग जाएगी नायव सिंगसानी ने कहा की बड़ा अचरज होता है की लोगों को जूटे सब जबाग दिखा कर वोट बटोरने वाले हमारा हिसाब मांग रहे हैं शायराना अंदाज में बोलते हुए मुख्यमंत्री नायव सिंगसानी ने कहा की दिल में कसक है चहरे पर नकाब लिये फिरते हैं जिनके खुद के खाते खराब है, वो हमारा हिसाब लिये फिरते हैं, जिन लोगों ने देश के लोगों, परदेश के युवाओ, किसानों का शोशन किया है, जिन होने महिलाव पर अत्याचार किसी माय लांगी जिनके शासन में दलीतों के घरों को जला दिया गया वे लोग हिसाब मांगते फिर रहे हैं सोनिपत से हमारे एडिटर इंचेफ राजेंद्र भार्दवाज की रिपोर्ट आज कुछ लोग अरे जिना ने काम किया हो वो काम तो अपना बताते हैं कि हमने ये किया है हमारी सरकार थी हमने वो किया है भाईयो इसको उपर चर्चा करते हैं लोगों को बताते हैं हम ये करेंगे हमारी नीती ये है प्रंतु भाईयो किस परकार के लोग है दस वर सासन किया दस वर सासन करने के बाद अपना ही साब तो जेमा पहे लिया दूसरे का साब मांग दे फिर रे काहिल का पुछो क्या करया दस साल में भाई यह किस परकार के लोग हैं और तभी तो यह सोनी पत्की सरदारी के बीच में आया हूं आपको परणाम करता हूं आईसे लोगों को आपने रोत का रास्ता दिखाने का काम किया वाई यो आईसे लोगों को जो यहां पर आए थे सज्भाग दिखाने के लिए आए थे और हाकर के जूठ बल करके डोटे ले जाते थे प्रंतु लोग देखते रहते थे कोई काम नहीं होता था आज हिसाब माग रहे हैं